Hello guys, welcome back to another tutorial. मेरा नाम Mukul Saini और आप देख रहे हैं learn in UNO. तो गाइज आज का है tutorial हमारी HTML series का Sixth tutorial होने वाला है, जिसमें हम अपने वेब पेज पर anchor tag की हेल्प से Hyperlink क्रिएट करेंगे। तो Hyperlink या कहे link क्या करता है कि यह हमारे वेब पेज पर एक टेक्स्ट या इमेज की फॉर्म में link प्रोवाइड करता है, जिसकी हेल्प से हम बड़ी ईजिली एक वेब पेज से दूसरे वेब पेज या फिर एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पर मूव कर पाते हैं। तो गाइज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से जुड़ी सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो आइए आज के इस tutorial को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम hyperlink, anchor tag, target attribute और एच रेफ एट्रीब्यूट को थियोरेटिकली समझते हैं। तो इसमें अगर आपको Hyperlink या link में कोई कन्फ्यूज़न है तो जो आपके HTML में links होते हैं उन्हीं को हम Hyperlink बोलते हैं। तो चाहे हम link बोलें या Hyperlink, बात एक ही है। link पर क्लिक करके आप अपने एक वेब पेज से दूसरे वेब पेज या फिर कहें दूसरे डॉक्यूमेंट पर इजीली मूव कर सकते हैं। और जब भी आप अपने माउस के एरो को link के ऊपर लेकर जाते हैं तो आपके माउस का एरो एक छोटे हैंड के सिंबल में चेंज हो जाता है। HTML में अपने वेब पेज पर Hyperlink को क्रिएट करने के लिए हम anchor tag का यूज़ करते हैं और anchor tag को हम इस फॉर्मेट में लिखते हैं। ओपन anchor tag के अंदर href attribute equals to U R L name means जिस भी वेबसाइट का आपको URL देना है वो, फिर ओपन और क्लोज anchor tag के बीच link का नाम, जिस नाम से आप अपने वेब पेज पर link क्रिएट करना चाहते हैं, और फिर क्लोज anchor tag. यहाँ पर href attribute आपके link का डेस्टिनेशन एड्रेस कंटेन करता है और जो आपका link टेक्स्ट होता है वह आपका वह विजिबल पार्ट होता है जो आपके वेब पेज पर शो होता है और जिस पर क्लिक करके आप एक वेब पेज से दूसरे वेब पेज पर नेविगेट करते हैं। अब देखते हैं टारगेट एट्रीब्यूट। तो टारगेट एट्रीब्यूट का काम आपके link डॉक्यूमेंट या फिर कहें जिस डॉक्यूमेंट या वेब पेज को आपने link किया है उसकी लोकेशन को स्पेसिफाई करना होता है कि आप अपने link डॉक्यूमेंट को कहाँ ओपन करना चाहते हैं। और आपके link डॉक्यूमेंट को ओपन करने के लिए ये कुछ ऑप्शन होते हैं, जैसे कि underscore blank, underscore self, underscore parent, underscore top और फ्रेम नेम। और आज हम अपने डॉक्यूमेंट में सिर्फ अंडरस्कोर ब्लैंक और अंडरस्कोर सेल्फ का ही यूज़ करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि कैसे हम अंडरस्कोर ब्लैंक का यूज़ करके link डॉक्यूमेंट को न्यू टैब में ओपन करते हैं और कैसे हम अंडरस्कोर सेल्फ का यूज़ करके अपने link डॉक्यूमेंट को सेम फ्रेम में ओपन करते हैं।
तो आइए अब तक हमने अपने इस ट्यूटोरियल में जो कुछ भी सीखा उसकी हेल्प से अपने टेक्स्ट एडिटर पर कोड को लिखते हुए देखते हैं कि हमारे वेब पेज पर Hyperlink कैसे वर्क करते हैं। सो गाइज, जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने पहले से ही अपनी कोड के स्ट्रक्चर को तैयार कर रखा है, जिसमें हमने अपने कोड में टाइटल दे रखा है वेब पेज, हेडिंग दे रखी है learn in UNO, और आप हमारे कोड की लोकेशन भी देख सकते हैं जहाँ पे हमने इसको सेव कर रखा है। हमने इसको डेस्कटॉप पर यूट्यूब कंटेंट के अंदर HTML फोल्डर के अंदर tutorial six dot H T M L नाम से सेव कर रखा है। अब हम पहले सिर्फ इतने ही कोड को सेव करते हैं और अपने ब्राउज़र पर जाके इसके आउटपुट को देखते हैं। तो इसके लिए हम पहले अपने यूट्यूब कंटेंट के अंदर HTML फोल्डर के अंदर ये हमारे tutorial six dot H T M L file है, इसको ओपन करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमने सिर्फ अभी तक हेडिंग दे रखी है और ये हमारी हेडिंग शो हो रही है यहाँ पे। और आप देख सकते हैं कि हमारे टाइटल में भी हमारा वेब पेज टाइटल शो हो रहा है। अब हम वापस से अपने कोड पर आते हैं और अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, हेडिंग के जस्ट बाद हम यहाँ पे link देंगे और link के लिए हमने आपको बताया था कि हमें anchor tag का यूज़ करेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे anchor tag लेंगे। ओपन anchor tag के अंदर हम यहाँ पे फाइल का जो है एच रेफरेंस attribute देंगे, जिससे हम किसी भी फाइल को यहाँ पे link करेंगे। अब हम पहले क्या करते हैं कि अपने किसी भी ट्यूटोरियल के जो हमने वेब पेज तैयार किए हैं उनमें से किसी भी एक ट्यूटोरियल को ले लेते हैं। तो हम यहाँ पे अपने लास्ट ट्यूटोरियल को ले लेते हैं। हम इसकी जो फाइल है उसको यहाँ पे link करते हैं और अब हम यहाँ पे इसको क्लोज़ कर देते हैं। और इसके लिए हम यहाँ पे पहले इसको नाम दे देते हैं, जो भी हम वहाँ पे link का नाम देना चाहते हैं वो हम इसको यहाँ पे नाम दे देते हैं। तो मैं इसको यहाँ पे नाम दे देता हूँ tutorial. ये हमारा क्योंकि फाइव का है तो मैं इसको tutorial फाइव नाम दे देता हूँ। और अब मैं इसको पहले सेव करता हूँ और पहले सिर्फ इतने को ही देखते हैं कि ये link हमारे वेब पेज पर क्या इफेक्ट शो करता है और ये किस तरीके से वर्क करता है। तो हम इसको सेव करते हैं और वापस से अपने ब्राउज़र पे जाके अब मैं यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करता हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा link क्रिएट हो चुका है tutorial फाइव के नाम से। अब अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि हम अपने tutorial फाइव वाले वेब पेज पर आ चुके हैं। अब मैं वापस से इसको पहले बैक कर देता हूँ और अब हम अपने टेक्स्ट एडिटर पर आते हैं और अब मैं यहाँ पे एक और यूआरएल लेता हूँ। मैं यहाँ पे गूगल का यूआरएल ले लेता हूँ। पहले मैं यहाँ पे ओपन anchor tag के अंदर एच रेफ attribute, अब मैं इसमें यहाँ पे गूगल का जो यूआरएल है वो दे देता हूँ। और अब हम पहले यहाँ पे भी हम टारगेट attribute नहीं देंगे। मैं यहाँ पे अभी इसको गूगल नाम दे देता हूँ और मैं इसको सेव करता हूँ। वापस से हम अपने टेक्स्ट अपने ब्राउज़र पर जाके देखते हैं। तो अब मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा गूगल का भी link क्रिएट हो चुका है। तो अगर मैं अब इस गूगल वाले link पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि हमारा गूगल के पेज पर हमें नेविगेट कर दिया गया है। हम अपने गूगल के पेज पर आ चुके हैं। अब मैं वापस से इसको बैक करता हूँ।
और अपने टेक्स्ट एडिटर पर आता हूँ। तो अब हम यहाँ पे टारगेट attribute को यूज़ करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि मैं यहाँ पे टारगेट दे देता हूँ। टारगेट टारगेट में मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे ब्लैंक, पेरेंट, सेल्फ और टॉप आ चुके हैं, जिसमें से हम सिर्फ ब्लैंक और सेल्फ को यूज़ करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्या देता हूँ, मैं यहाँ पे पहले सेल्फ दे देता हूँ। मैंने tutorial five dot H T M L के लिए यहाँ पे सेल्फ attribute दे दिया है और सेम ऐसे ही मैं यहाँ पे टारगेट attribute देकर इसमें मैं वैल्यू दे देता हूँ। यहाँ पे मैं, यहाँ पे हमने सेल्फ दिए, यहाँ पे मैं ब्लैंक दे देता हूँ। अब मैं इसको सेव करता हूँ और वापस से अपने ब्राउज़र पर जाकर इसको रिफ़्रेश करता हूँ। और क्योंकि ट्यूटोरियल फाइव को हमने सेल्फ वैल्यू दे रखी है और गूगल को हमने ब्लैंक वैल्यू दे रखी है, तो जब भी हम ट्यूटोरियल फाइव पर क्लिक करेंगे तो ये हमारा सेम इसी टैब टैब के अंदर हमारे इस वेब पेज को ओपन करेगा। और अगर हम गूगल पर क्लिक करेंगे, क्योंकि हमने इसको ब्लैंक वैल्यू दे रखी है, तो ये हमारा न्यू टैब के अंदर हमारे जो हमारा link डॉक्यूमेंट है उसको ओपन करेगा। तो हम पहले ट्यूटोरियल फाइव पर क्लिक करते हैं और देखते हैं ये हमारा इसी वेब पेज के अंदर ओपन करता है या फिर हमारे न्यू टैब के अंदर ओपन करता है। तो आप देख सकते हैं कि जब जैसे ही हमने ट्यूटोरियल फाइव पर क्लिक किया तो इसने हमें same web same web page के अंदर हमारे link को ओपन कर दिया। अब हम वापस से इसको बैक करते हैं और अब हम जैसे ही गूगल वाले link पर क्लिक करेंगे तो आप देखें कि ये हमारे न्यू टैब में ओपन होगा, क्योंकि हमने गूगल वाले link में टारगेट attribute की वैल्यू ब्लैंक दे रखी है। तो अब हम गूगल वाले link पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये हमारा नेक्स्ट टैब में न्यू टैब में ओपन हो चुका है गूगल वाला पेज। सो गाइज़, ये सब कुछ था आज के इस ट्यूटोरियल में। I hope आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अब हम अपने नेक्स्ट ट्यूटोरियल में देखेंगे कि कैसे हम किसी इमेज को अपने वेब पेज में इंसर्ट करते हैं। तो गाइज़, अगर आपको हमारे ट्यूटोरियल यूज़फुल लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।